हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सामाजिक विज्ञान, सामाजिकएवं राजनीतिक विग्यान थर्ड कक्षा आठ की पाठ्य पुस्तक के चौथे पाठ कानूनों की समझ पढ़ेंगे। तो आप कुछ कानून तो जानते होंगे, जैसे शादी की उम्र 21 साल है या वोट देने की उम्र 18 साल है, और इस तरह से संपत्ति को खरीदने बेचने के कानून तो शायद ही जानते होंगे। तो ये कानून बनाने का ज़िम्मा संसद का होता है, आपको पता ही होगा, और हमें, अम, पता होना चाहिए। तो न, क्या कानून सब पर लागू होते हैं? तो एक स्थिति है कि सरकारी अधिकारी के बेटे को जिला अदालत ने 10 साल की सज़ा सुनाई। इस वजह से सरकारी अधिकारी अपने बेटे को भाग निकलने में मदद करता है, लेकिन क्या उसने सही किया? ऐसा नहीं होना चाहिए। समाज में कानून सबके लिए बराबर है। सीधे सीधे कानून का उल्लंघन का मामला है। और आपने कक्षा छः पढ़ा था कि राष्ट्र इकाई एक में पढ़ा था कि राष्ट्रवादियों के बीच इस बात पर पूरी सहमति थी कि स्वतंत्र भारत में सत्ता के मनमाने इस्तेमाल की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, नहीं सबके लिए समान होना चाहिए। इसलिए उन्होंने संविधान में कई ऐसे प्रावधान, कानून, नियम जोड़े जो कि कानून पर आधारित शासन की स्थापना के लिए जरूरी थे। इनमें सबसे महत्वपूर्ण प्रावधान नियम यही था कि स्वतंत्र भारत में सभी लोग कानून की नज़र में बराबर होंगे। तो हमारा कानून जो है वो धर्म, जाति और लिंग के आधार पर लोगों के बीच कोई भेदभाव नहीं करता। कानून के शासन का मतलब है कि सभी कानून देश के सभी नागरिकों पर समान रूप से लागू होते हैं। कानून के ऊपर कोई व्यक्ति नहीं है, चाहे वो कोई भी हो, या चाहे वो राष्ट्रपति तक। और किसी भी अपराध या कानून के उल्लंघन की एक निश्चित सज़ा होती है और सज़ा तक पहुंचने की भी एक तय प्रक्रिया होती है जिसमें व्यक्ति का अपराध साबित किया जाता है। तो प्राचीन भारत में असंख्य स्थानीय कानून थे। स्थानीय यानी स्थान विशेष के अलग-अलग स्थानों के, और एक जैसे मामलों में कई तरह के स्थानीय कानून लागू होते थे। विभिन्न समुदाय इन कानूनों को अपने अधिकार क्षेत्र में अपने हिसाब से लागू करने के लिए आज़ाद थे और कुछ मामलों में जाति के आधार पर एक ही अपराध के लिए अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग सज़ा दी जाती थी। जैसे निचली मानी जाने वाली जाति के अपराधी को ज़्यादा सज़ा दी जाती थी। औपनिवेशिक शासन, औपनिवेशिक अंग्रेज़ों का शासन हो तो उसके दौरान कानून पर आधारित व्यवस्था जैसे जैसे पक्की होती गई, जाति के आधार पर सज़ा देने के भेदभाव का चलन खत्म होने लगा। तो बहुत सारे लोग मानते हैं कि हमारे देश में कानून के शासन की शुरुआत अंग्रेज़ों ने की थी और इतिहासकारों में इस पर विवाद है। तो विवाद के कई कारण हैं। एक तो यह कि औपनिवेशिक कानून जो था मनमाने पर, मनमानेपन पर आधारित था, और दूसरे ये कि ब्रिटिश भारत में कानूनी मामलों के विकास में भारतीय राष्ट्रवादियों ने एक अहम भूमिका निभाई थी। अठारह सौ सत्तावन का सत्तर का राजद्रोह एक अंग्रेजी शासन के मनपान, मनमानेपन की एक उदाहरण था। इसमें राजद्रोह की परिभाषा बहुत विस्तार से थी। इसके अलावा इसमें अगर कोई व्यक्ति ब्रिटिश सरकार का विरोध या आलोचना करता था तो उसे मुकदमा चलाए बिना ही गिरफ्तार किया जा सकता था। तो भारतीय राष्ट्रवादी अंग्रेज़ों द्वारा सत्ता के इस मनमाने इस्तेमाल का विरोध और उसकी आलोचना करते थे। अपनी बातों को मनवाने के लिए उन्होंने संघर्ष शुरू किया था और ये समानता का संघर्ष था।
तो अंग्रेज़ों के मनमानेपन का एक उदाहरण था रॉलेट एक्ट। इसके ज़रिए जो था ब्रिटिश सरकार बिना मुकदमा चलाए लोगों को जेल में डाल सकती थी और महात्मा गांधी सभी सहित सभी भारतीय राष्ट्रवादी नेता इसके विरोध में थे और इसके भारतीय विरोध के बावजूद 10 मार्च 1919 को इसको लागू कर दिया गया। पंजाब में इस कानून का बहुत भारी विरोध हुआ और 10 अप्रैल को डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को गिरफ़्तार कर लिया गया। तो इन नेताओं की गिरफ्तारी के विरोध में 13 अप्रैल को अमृतसर के जलियांवाला बाग में सभा का आयोजन किया गया और जिस समय सभा चल रही थी उसी समय जनरल डायर जो था वो ब्रिटिश फौजों के साथ बाग में जो जलियांवाला बाग था वहाँ दाखिल हुआ और उसने बिन बाहर निकलने का रास्ता, एक ही रास्ता था, उसको बंद करके किसी को कोई चेतावनी नहीं दी और अंधाधुंध गोलियाँ चलवा दी और इसमें कई सौ लोग मारे गए और असंख्य जख्मी हुए थे और मरने और घायल होने वाले में बहुत सारी औरतें और बच्चे भी थे। तो ये एक पेंटिंग है, इसमें दिखाया गया है, इस यहाँ एक कुआँ था जो कि कहते हैं सब लोग उसमें कूद गए थे तो वो बिल्कुल पट गया था। तो तो जो राष्ट्रवादी थे उनके लिए कानून का मतलब ऐसे नियम नहीं थे जिनका पालन करना उनकी मजबूरी हो। वे कानून को ऐसी व्यवस्था के रूप में देखना चाहते थे जो न्याय के विचार पर आधारित हो। उन्नीसवीं सदी के आखिर तक भारत में कानूनी पेशा भी उभरने लगा था, लोग कानूनी पेशा अपनाने लगे थे और जो कानूनी वकील थे या वकालत कर रहे थे उन भारतीयों ने मांग की कि औपनिवेशिक अदालतों में उन्हें सम्मान की नज़र से देखा जाए और ऐसे भारतीय कानून विशेषज्ञ अपने देश के लोगों के अधिकारों की हिफाजत के लिए कानून का इस्तेमाल करने लगे। भारतीय न्यायाधीश भी फैसले लेने में पहले से ज़्यादा भूमिका निभाने लगे और इस प्रकार औपनिवेशिक शासन के दौरान कानून के शासन के विकास क्रम में यहाँ के लोग अपना योगदान दे रहे थे। तो संविधान को स्वीकृति मिलने के बाद यह दस्तावेज ऐसी आधारशिला बन गया जिसके आधार पर हमारे प्रतिनिधि देश के लिए कानून बनाते हैं, यानी संविधान के आधार पर देश में कानून बनते हैं और हर साल हमारे प्रतिनिधि कई नए कानून बनाते हैं और पुराने कानूनों में सुधार करते हैं। तो कक्षा छः की पुस्तक में 2005 में के हिंदू उत्तराधिकार संशोधन कानून में आपने पढ़ा था, तो उसके मुताबिक बेटे बेटियों और उनकी माँ तीनों को परिवार की संपत्ति में बराबर हिस्सा मिल सकता है। इसी प्रकार प्रदूषण को नियंत्रित करने, रोजगार मुहैया के लिए भी नए कानून बनाए गए हैं। तो कानून किस तरह से बनते हैं? कानून बनने में संसद की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। आमतौर पर सबसे पहले समाज के जो विभिन्न समूह हैं वो किसी खास कानून के लिए आवाज़ उठाते हैं। संसद की जिम्मेदारी है कि वह लोगों के सामने आ रही समस्याओं के प्रति संवेदनशील हो। तो घरेलू हिंसा पर जो था किस तरह से ये सवाल आया और किस तरह से उसकी वो प्रक्रिया हुई, तो इसमें बताया गया है। तो परिवार का कोई पुरुष सदस्य, आमतौर पर पति होते हैं, घर की किसी औरत, आमतौर पर पत्नी के साथ मारपीट करता है, चोट पहुंचाता है, मारपीट होता है, चोट की धमकी देता है, तो इसे घरेलू हिंसा कहा जाता है। औरत को नुकसान शारीरिक मारपीट या भावनात्मक मानसिक रूप से शोषण हो सकता, शोषण का कारण बन सकता है। शोषण मौखिक, यौन या फिर आर्थिक शोषण भी हो सकता है। घरेलू हिंसा कानून 2005 में महिलाओं की सुरक्षा की परिभाषा ने घरेलू शब्द की समझ को और विस्तार बनाया।
तो अब ऐसी महिलाएँ भी घरेलू दायरे का हिस्सा मानी जाएँगी जो हिंसा करने वाले पुरुष के साथ एक ही मकान में रहती हैं या रह चुकी हैं। तो ये चित्रकथा है, इसमें बताया गया कि किस तरह से घरेलू हिंसा के उसमें जो नियम बने या कानून बने तो वो किस तरह से बने और किस तरह से लोग वो हुए। तो किस तरह से उसमें बातचीत हुई और किस तरह से वो कानून तैयार हुआ, किस तरह से संसद में गया। तो विचार विमर्श के लिए बहुत सारी संस्थानों के साथ बैठक की गई और फिर इसको जो था संसद में पेश किया गया और फिर ये कानून बना था। तो इस कानून के द्वारा एक साझे मकान में रहने वाले महिलाओं, महिलाएँ जो थी वो हिंसा के खिलाफ सुरक्षा का आदेश प्राप्त कर सकती थी, अपने इलाज और अन्य खर्चों के लिए आर्थिक सहायता ले सकती थी। तो इस उदाहरण से साफ होता है कि नागरिकों की भूमिका कानून बनाने में बहुत अहम होती है। उनकी पूरी बातों को सरकार सुनती है और वे संसद की मदद कर सकते हैं। इस प्रक्रिया के हर चरण में नागरिकों की आवाज़ बहुत मायने रखती है। यह आवाज़ टेलीविज़न, रिपोर्टों, अखबारों के संपादकियों, रेडियो प्रसारण, आम सभाओं के ज़रिए सुनी और व्यक्त की जाती है। इन सारे संचार माध्यमों के ज़रिए संसद का काम ठोस और पारदर्शी तरीके से जनता के सामने आता है। अलोकप्रिय और विवादास्पद कानून। तो कई बार संसद एक ऐसे कानून ऐसे कानून पारित कर देती है जो बहुत अलोकप्रिय होते हैं, यानी लोगों में अच्छे लोकप्रिय नहीं होते हैं, लोग उनको नहीं मानते हैं। ऐसा कानून संवैधानिक रूप से वैध होने के कारण कानून सही हो सकता है, फिर भी लोगों को रास नहीं आता, अच्छा नहीं लगता, क्योंकि उनके लगता है कि उसके पीछे नीयत सही नहीं थी, इसलिए लोग उसकी आलोचना कर सकते हैं, उसके खिलाफ जनसभाएँ कर सकते हैं, अखबारों में लिख सकते हैं, टीवी चैनलों में रिपोर्ट भेज सकते हैं। और हमारे जैसे लोकतंत्र में आम नागरिक जो होता है संसद द्वारा बनाए गए दमनकारी कानूनों के बारे में अपनी असहमति व्यक्त कर सकता है। तो जब बहुत सारे लोग ये कहने लगते हैं कि गलत कानून पारित हुआ है तो संसद के ऊपर भी दोबारा विचार करने का दबाव पड़ता है। नगरपालिका की सीमाओं के भीतर जगह के इस्तेमाल से संबंधित विभिन्न नगरपालिका कानूनों में पटरी पर दुकान लगाने और फेरी लगाने को गैरकानूनी घोषित किया गया। इसमें कोई संदेह नहीं कि सार्वजनिक स्थानों को साफ सुथरा खुला रखने के लिए कानून ज़रूरी हैं, तभी लोग आसानी से फुटपाथों पर चल पाएँगे। लेकिन इस बात को भी हम अनदेखा नहीं कर सकते कि पटरी वाले या फेरी वाले किसी भी बड़े शहर में रहने वाले लाखों लोगों की ज़रूरी चीज़ें और सेवाएँ बहुत सस्ती कीमत पर कुशलतापूर्वक पहुंचाते हैं और इसी से उनकी रोजी रोटी चलती है। अगर कानून किसी एक समूह की हिमायत करता है तो दूसरे समूह की अपेक्षा करता है तो फिर विवाद खड़ा होगा और टकराव की स्थिति पैदा हो जाएगी। तो जो लोग सोचते हैं कि संबंधित कानून सही नहीं है।
तो इसके लिए मुद्दे के लिए अदालत की शरण में जा सकते हैं। यदि अदालत को ऐसा लगता है कानून संविधान के विरुद्ध है तो वह उसमें संशोधन कर सकती है या उसमें रद्द कर सकती है। तो हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि नागरिक के रूप में हमारी भूमिका प्रतिनिधियों के चुनाव के साथ ख़त्म नहीं होती। इसके बाद भी अखबार और अन्य संचार माध्यमों के ज़रिए इस बात पर नज़र रखते हैं कि हमारे सांसद हमारे क्या कर रहे हैं। अगर हमें लगता है काम नहीं कर रहे तो हम उनकी आलोचना करते हैं और हमें ध्यान रखना चाहिए कि लोगों की जितनी हिस्सेदारी होगी, जितने उत्साह से जुड़ेंगे, उतना ही संसद अपना काम सही ढंग में उसको मदद मिलेगी। तो ये कुछ प्रश्न हैं और ये शब्द संकलन देखें ना, आलोचना किसी व्यक्ति या चीज़ में कमियाँ निकालना या उससे मना कर देना, इस अध्याय में आलोचना शब्द का इस्तेमाल सरकार के कामकाज पर नागरिकों की होने वाली आलोचना के लिए किया गया है। विकास क्रम, सरल से जटिल रूप तक के विकास की प्रक्रिया को विकास क्रम कहा जाता है। राजद्रोह, जब सरकार को लगता है उसके खिलाफ प्रतिरोध पैदा होता है, विद्रोह किया जाता है तो उसे राजद्रोह कहा जाता है। दमनकारी, स्वतंत्र और स्वाभाविक विकास या व्यक्ति को रोकने के लिए सख्ती से नियंत्रण स्थापित करना क्या है, दमनकारी होता है। तो आशा है आप इसको पढ़ेंगे और इससे फ़ायदा उठाएँगे। So please like, share and subscribe.